कैसे हो बच्चों? हिंदी की क्लास में Orbis School की तरफ से आपका फिर से स्वागत है। आज हम एक कहानी सुनने वाले हैं। कहानी को आपको ध्यान से सुनना है। एक दिन एक दादाजी बीमार हो गए और उनको दांत में दुखने लगा। दादाजी ने कहा, दवाई लानी पड़ेगी। दादाजी जब भी दवाई लाने दवाखाने जा रहे थे, उन्होंने देखा एक दूल्हा और एक दुल्हन जा रहे हैं। दादाजी ऑटो रिक्शा में जा रहे थे। ऑटो वाले ने ऑटो दवाखाने के पास रुका दी। दादाजी ने पूछा, कितना भाड़ा हुआ? ऑटो वाले ने बताया, दस रुपए और दो रुपए, मतलब कि बारह रुपए हुए। बाद में दादाजी दवाखाने में गए, डॉक्टर को मिले। डॉक्टर ने दवाई दी और नरम खाना खाने को बोला, जैसे कि दाल, खिचड़ी, दही चावल। डॉक्टर ने दवाई दी और दादाजी दवाई लेके घर गए। घर गए तो दादी जी ने दरवाजा खोला। दादाजी ने दाल खाई, दवाई ली और वो सो गए। थोड़ी देर के बाद में वो ठीक हो गए। कैसी लगी कहानी? अच्छी लगी ना? अभी आपको ये बताना है कि ये कहानी में कौन सा व्यंजन बार बार रिपीट हुआ है। Vyanjan द, सही बताया आपने। द से दादाजी, द से दादी जी, द से दांत, द से दवाई, द से दो, द से दस, द से दुल्हा, द से दुल्हन, द से दवाखाना, द से दाल, द से दरवाजा, द से दही और द से दिल भी होता है। दिल मीन्स हार्ट। और थोड़े नए शब्द सीखते हैं। द से दस्तावेज, दस्तावेज मीन्स डॉक्यूमेंट्स। द से द्वीप, द्वीप मतलब आइलैंड। द से दालचीनी, द से दर्शक, दर्शक मतलब ऑडियंस। द से दौड़ना, द से दफ्ती, दफ्ती मतलब कार्डबोर्ड।
द से दाढ़ी, द से दया, दया मतलब काइंडनेस, द से दुम, दुम मतलब टेल, और द से दूध भी होता है। ये क्या है? दीवार। द से दीवार भी होता है। चलो द की कविता सुनते हैं। दादा दादी आए हैं, मिठाई खिलौने लाए हैं, रोज कहानी हमें सुनाते, अच्छी बातें मुझे सिखाते। Vyanjan द की राइटिंग प्रैक्टिस करने के लिए बच्चों क्या करोगे? कौन सी बुक लोगे? My skill book. सही बताया। पेज नंबर 55 पे हमें Vyanjan द लिखने की प्रैक्टिस करनी है। क्या करोगे? पहले लेफ्ट साइड कॉर्नर में आज का डेट लिखोगे। कौन सी डेट लिखोगे? 11.8.20। अब देखेंगे Vyanjan द लिखते कैसे हैं। Vyanjan द लिखने के लिए पहली लाइन और दूसरी लाइन के बीच में एक स्ट्रेट लाइन बनानी है। फिर हमने व्यंजन ट कैसे लिखना सीखा था वैसे ही लिखना है। पहली लाइन और दूसरी लाइन के बीच में स्टैंडिंग लाइन, फिर दूसरी लाइन और तीसरी लाइन के बीच में एक छोटा सा सी, सी फॉर कैट। ये हो गया आपका व्यंजन ट। अगर इसके ऊपर मैं स्लीपिंग लाइन बनाती हूँ तो ये हो जाएगा आपका व्यंजन ट। तो आप क्या करोगे द लिखने के लिए? द से दरवाजा, द से दवाई, द से दांत। क्या करना है? पहली लाइन और दूसरी लाइन के बीच में स्टैंडिंग लाइन, दूसरी लाइन और तीसरी लाइन के बीच में स्मॉल सी। ये हो गया आपका ट से टमाटर। फिर थोड़ा सा ऊपर जाके ऐसे छोटा सा सर्कल बना के छोटी सी स्लांटिंग लाइन जो रेड लाइन को टच नहीं करेगी। ये हो गया आपका द। वापस एक बार देखेंगे, पहली लाइन और दूसरी लाइन के बीच में स्टैंडिंग लाइन, दूसरी और तीसरी लाइन के बीच में स्मॉल सी, फिर उसके ऊपर जाके छोटा सा सर्कल बनाते हुए स्लांटिंग लाइन नीचे की तरफ जो रेड लाइन को टच नहीं करेगी, और पहली लाइन पे स्लीपिंग लाइन। ये हो गया आपका दस से दस, दस से दस। और एक बार लिखेंगे, पहली लाइन और दूसरी लाइन के बीच में छोटा सा लाइन, स्ट्रेट लाइन, दूसरी और तीसरी लाइन के बीच में स्मॉल सी, फिर पेंसिल नहीं उठानी है, थोड़ा सा ऊपर जाते हुए पीछे से अंदर आके छोटा सा सर्कल बना के स्लांटिंग लाइन डाउन, और वो रेड लाइन को टच नहीं करना है, और पहली लाइन पे स्लीपिंग लाइन। ये हो गया आपका द।
द से दस। और एक बार लिखेंगे। पहली लाइन और दूसरी लाइन के बीच में स्टैंडिंग लाइन, दूसरी और तीसरी लाइन के बीच में स्मॉल सी। ये बनाओगे आप ट से टमाटर, उसके ऊपर थोड़ा सा अंदर जाके सर्कल बनाते हुए नीचे आके छोटी सी स्लांटिंग लाइन जो रेड लाइन को टच नहीं करेगी, और पहली लाइन पे स्लीपिंग लाइन। ये हो गया आपका दस से दस। बच्चों बोल के लिखना है। और पहले आप राइटिंग प्रैक्टिस करोगे, पहले पूरा ट्रेसिंग करोगे, वापस एक बार ट्रेसिंग करोगे, फिर अपने आप लिखोगे। और जब भी लिखोगे आप अच्छे से बोल के लिखना। मुझे आशा है आपको Vyanjan द समझ में आया होगा। धन्यवाद।